एक बार फिर से अपने तमाम दर्शकों का इस बड़ी कवरेज में मैं अखिलेश आनंद स्वागत करता हूं। और अभी की सबसे बड़ी खबर यह कि देश में NDA की सरकार बनने जा रही है, लेकिन BJP सिर्फ अपने दम पर सरकार बनाती हुई नजर नहीं आ रही है। यानी बहुमत के लिए जो जादुई आंकड़ा होता है उससे पीछे है BJP. BJP को अपने दम पर बहुमत नहीं मिल रहा है। अभी BJP के प्रत्याशी 242 सीटों पर लीड लिए हुए हैं। BJP का वोट शेयर 2014-2019 की तरह ही है। हालांकि एमपी, दिल्ली, उत्तराखंड BJP ने इन जगहों पर क्लीन स्वीप किया है। सरकार बनाने को लेकर दोनों खेमों में जबरदस्त हलचल नजर आ रही है। एक बड़ी जानकारी मैं आपको दे दूं कि इस बार जो किंग मेकर की भूमिका में नीतीश कुमार नजर आ रहे हैं, चंद्रबाबू नायडू नजर आ रहे हैं, उनसे INDIA ALLIANCE के लोग भी लगातार संपर्क में हैं। नीतीश कुमार को उप प्रधानमंत्री तक का ऑफर दिया जा रहा है, यह भी सूत्र बता रहे हैं। अमित शाह की चंद्रबाबू नायडू से फोन पर बात हुई है। सरकार बनाने को लेकर दोनों ही खेमों में हलचल है। हालांकि अभी जो तस्वीर है उसके मुताबिक NDA की सरकार स्पष्ट तौर पर बनती हुई नजर आ रही है। मैं आपको लिए चलता हूं मेरे सहयोगी संदीप चौधरी के पास कुछ और जानकारी के साथ, वहां से वो विश्लेषण भी करेंगे। संदीप।
बिल्कुल अखिलेश, और जैसा आपने कहा दो सौ अट्ठानवे का आंकड़ा, लेकिन इसमें ज्यादा महत्वपूर्ण आंकड़ा जो अखिलेश बता रहे थे वो है BJP का 242, यानी कि बहुमत के आंकड़े से BJP अपने दम पर अभी 30 सीटें कम है। अब मैं एक और थोड़ा सा दिलचस्प गणित आपके सामने पेश करता हूं। चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार, इनका जिक्र हो रहा है, मोटा मोटा 30 सीटें इनकी बांध लीजिए। 30 सीटें दो सौ अट्ठानवे में से आप अगर घटाते हैं तो ये आंकड़ा दो सौ अड़सठ पर आ जाता है, और 227 में जोड़ देते हैं 30 तो ये दो सौ सत्तावन का हो जाता है। तो अगर खेमे बदल जाएं तो खेल कितना पलट सकता है, उसी के चलते इतने फोन कॉल्स आपस में किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री अमित शाह वो चंद्रबाबू नायडू से बात कर रहे हैं, शरद पवार नीतीश कुमार से बात कर रहे हैं, एम के स्टालिन चंद्रबाबू नायडू से बात कर रहे हैं। और ये प्रधानमंत्री मोदी के राजनीतिक जीवन में ऐसा पहली बार हुआ है कि उन्हें, यानी कि उनकी पार्टी को स्पष्ट बहुमत ना मिला। ये पहली बार हुआ है उनके राजनीतिक सब।
जी, बारह जी बारह साल वो गुजरात के मुख्यमंत्री रहे, दस साल से भारत के प्रधानमंत्री हैं। अभी तक जब भी उन्होंने चुनाव लड़ा उन्हें पूरी कामयाबी मिली और उन्होंने प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के तौर पर जो चाहा वो किया, कोई उसमें बाधा नहीं थी।
हम्म हम्म
यहाँ तक कि जब वो दिल्ली में आए तो उन्होंने कहा कि BJP प्लस, आडवाणी का वो फार्मूला NDA प्लस उन्होंने ठुकरा दिया। BJP को इतना NDA, BJP मजबूत हो जाएगी, NDA वाले अपने आप आ जाएंगे, ये उनका पूरा फार्मूला था। इसी तरीके से उन्होंने ये चुनाव भी लड़ा।
सरकार तो बनती दिख रही है NDA की, या अटक भी सकती है।
कोई गारंटी नहीं है कि सरकार बनेगी कि नहीं बनेगी, बन सकती है, नहीं भी बन सकती है। क्योंकि देखिए चंद्रबाबू नायडू, उनकी राजनीति को हम सब जानते हैं, नीतीश कुमार, उनकी राजनीति को हम जानते हैं, और जो छोटे छोटे सहयोगी दल हैं इनके पास एक सीट है, दो सीट है, हम लोग उनकी, या पांच सीट, हाँ, हम लोग उनकी राजनीति को भी जानते हैं।
हाँ, या पांच सीट चिराग पासवान है। हाँ,
सवाल यह है कि कहां से अच्छा प्रस्ताव मिलेगा, पहली बात।
हाँ,
दूसरी बात, अगर मैं अपने आप को एक क्षेत्रीय दल के लिए।
एक मिनट के लिए रोकता हूं।